हम अंजनी सुत बजरंग वली की कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हूँ बड़ बलवार हे राम भक्त हनुमार तुम तो हूँ बड़ बलवार गौतम रिसी निशाप दिया था माता अंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी ही माता पंजाओ बोली अंजनीर इस वरिये मैं होने ना दूँगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखू ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा बिर्था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया चोटा साइक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इससे आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यवार हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यवार मोहनी रूप जो विष्णों जी ने भोले को दिख लाया काम भेग फिर भोले जी को रूप देख चड़ आया काम भेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतमरिसी का साप कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आओ काम भेग ये आपका तो यूँ व्यर्त न जाएगा गवतमरिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं कम कथा सुनाते हैं हिराम भप्ध हनमा तों तो हो बड़ बल्याउ ये राम भग्य हनुमा तुम तो हो बड़े बड़े आ बोले जी की अलख जो अंजना के कान पड़ी बैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझे को बाहर ना आना बंग करना है शापरसी का मैंने है ठाना कहने लगे भोले है देवी हमें लगी है प्याँ पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खा अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम्ह बिना तच्छिणा किसी का पानी ना पीते हैं कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्री राम गुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमात तुम तो हो बड़े बलवात हे राम भक्ति हनुमात तुम तो हो बड़े बलवात पोली अंजनी है जो की ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिसिगाओ तम ने दिया कहने लगे के हैं जनी इसको ना समझो सा ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद हैं भोले ना होगा जो ये बालक वो बड़ा बीर कहाएगा कॉमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमार मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है वरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोट ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे श्री राम बुलाते हैं तमकता सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यमार हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यमार पावन के जरिये कान से होकर ये हैं गर्ब में आए इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाए किंतु गर्ब में पड़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े बीर बल्यमार बोले जीने जैसा कहा था रखा नाम हनुमार देखके एक दिन आसमान में लटक रहा फलला उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमार समझ के फल वो सुर्य देव को निगल ही जाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते है हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत्य हनुमार तुम तो हो बड़ बलवार सुर्य देव को जो निगलातो हुआ घोर अंधिकार तुम तो हो बड़ बलवार सुर्य देव को जो निगलातो हुआ घोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग ब्याकुल हनुमत निगल गए सुरज को समझ के मीठा फल होए कत्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सुर्य देव को रहे है समझाए जित्डी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भर कर इंद्र देव ने वच्च लिया है ता वच्ज प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्मान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्मान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हां ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वजर प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया पेक को रो सास भिलेना सब का फिर तो हो गया था दुसर वार प्रमा जी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्ड देह प्रमा जी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरति समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरति हनुमान तुम दो हो बड़े बलवान हे राम भरति हनुमान तुम दो हो बड़े बलवान अवन देव ने ब्रह्मा जी की लिंतीली है मान वज्र देह का प्रम्हा जी ने दिया उन्हें वरतान सुर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए हैं बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जै जैकार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उने देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बच्चों ने आए रिसी मूख के साप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हू बड़ बल्यों हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हू बड़ बल्यों किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आए वानर राज सुक्रियूने से नामे लियां मिलाएं राजा जसरत के घर जन में पुर्सों तमस्रीरां खुसी मनाए नगरी सारी हो रह मंगलगां भोले बाल रूपी दर सन्राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी वाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे प्यारी बन के मदारी आयोध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भग्न हनुमान तुम तो हो बड़ बल्वान ही राम भग्न हनुमान तुम तो हो बड़ बल्वान चरचा छिडी आयोध्या में एक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाए देखे नगरी सारी पुर्सोतम स्रीराम खेल को देखन चाहते हैं राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते हैं भोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया बोले राम ये वानर तो है मेरे मन को भाया ये बानर तो मैं रखूंगा बोले है स्रीराम लेकिन खेल दिखाकर भोले कर गए है प्रस्था माने ना स्रीराम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरति समान जिने स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़ बल्वार राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़ बल्वार राजा तस रतने फिर तो है बानर कई मगाएं माने ना स्रीराम वही तो बानर लेना चाहें अपने मंत्री को राजाने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किस किंधा वानर राज सुक्रीवन आकर उनको सीस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान कफिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्रीराम हम ये लीला रहे दिखा अब तुम जाओ हनुमान हम बनबास को आते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्ति हनमान तुम तो हो बड़ बलवान छोदाह बरस को सीरी नाम जब आए हैं वनबास बलिवद करके सुग्रिष से फिर किये मित्र ताखा बलिवद करके सुग्रियों से फिर किये मित्र ताखा सीता मा की खोज में निकली सब बानर सेना लंका जाने के लिए है हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सौयो जन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीता माता को जागर के किया है फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छेका कर दिया काम तमाओ सोने की लंका को जला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमा तुम तो हूँ बड़े बलवाँ मना किसे तू फिर कर दी हैं लंका नगर चढ़ाई जटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने तानों मारे हैं स्री राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाले और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुरियोत ऐसे पहले जाकर संजीवन लाए भरत समान राम प्रभु ने भाई बत लाए राम प्रभु तुम्झे कुछ हो करके गले लगाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते है हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान लंक विजय कर लोट सभी जब योध्या आते हैं सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे हैं मोती की माला हिस्से में आपके आई है तोड़ी मोती माला ता तो तले चब आई है लंक पती विभी सन ने फिर कह दी ऐसी बाट तोड़ी मोती माला आखिर है बानर की जाग इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए हैं क्या हिर दै में तेरे भी सी आराम समाए हैं फार के सीना सी आराम का दरस कराते हैं पावन कथा सुनाते हैं पाई भरत समान जिने सी आराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भख्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान वीरों के हैं वीर ये अपने माँ वीर हनुमान राम भक्त हैं बड़े निराले गुड़े और पलकी खां सुरी राम की आग्या कासद पालन है करतें भूत पेत और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरतें हे बजरंग बली रखना हम पे किरफा की छाया डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हंस राजरे लहन ने बनाया सोनोट एक चैनल सुनेगा जो भी इस गाथा को होंगे काम सबर वोजी सुरेस से लाखों भक्त भिसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बलवान ही राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बलवान